कि 10 गुड न्यूज़ भी काफ़ी नहीं है, लेकिन किसी शेयर को नीचे लाने में ना एक ही निगेटिव न्यूज काफ़ी। यस बैंक की dish tv सुनेगा नहीं या कोई भी सोल्यूशन निकलकर नहीं बाहर आएगा, तब तक के आपको dish tv का शेयर नीचे की तरफ गिरता हुआ मिलेगा। नमस्कार, मैं स्वागत करता हूं आपका अपने ही चैनल में जिसका नाम है sarthak bazar se। और आज बात करेंगे सर adani wilmar की और बात करेंगे सर टीवी की। सर इन दोनों की बात करने से पहले आपको एक चीज़ बता दूं सर कि मार्केट में ना किसी शेयर को ऊपर ले जाने के लिए 10 न्यूज यानी कि 10 गुड न्यूज़ भी काफ़ी नहीं है, लेकिन किसी शेयर को नीचे लाने में ना एक ही निगेटिव न्यूज काफ़ी हो जाती है शेयर को नीचे लाने के लिए। तो ये मंत्र है कि मार्केट में अगर आपको काम करना पड़ेगा तो गुड न्यूज पर ध्यान लगाकर अपने अनुसार संयम लाना पड़ेगा और बैड न्यूज को सीरियस लेकर उस पे आपको विचार जल्दी ही करना पड़ेगा, क्योंकि बैड न्यूज़ जल्दी इफेक्ट डालती है और गुड न्यूज़ कभी भी जल्दी इफेक्ट नहीं डालेगी। क्योंकि बीते दिनों में अच्छी अच्छी कंपनियों ने अच्छे अच्छे प्रॉफिट दिए हैं, लेकिन अगले दिन उनके ही शेयर ज़्यादा नीचे गिरते हुए दिखाई दिए हैं सर। तो बात करते हैं adani wilmar की। एक ऐसा आईपीओ आया था जिसमें लोगों को काफ़ी अच्छा बेनिफिट देकर गया है सर। जहां पेटीएम ने उजाड़ दिया, जहां जोमैटो ने उजाड़ दिया, जहां एलआईसी ने भी थोड़ा निराशा दी है, तो वहीं पर सर adani wilmar ने अच्छा एक उछाल देकर शेयर धारकों को, निवेशकों को अच्छे बेनिफिट दिए हैं सर। लेकिन शेयर प्रत्येक दिन से गिरकर आज 555 रुपये करीब का आ गया है। सबसे पहले आपको ये समझना चाहिए कि इनका जो ये शेयर है सर, खाद्य सामग्री पे आधारित ये शेयर है और ये शेयर आपको आगे जाकर बहुत ज़्यादा प्रॉफिट देने वाला है, क्योंकि इनका एक जाना माना नाम फॉर्चून तेल, फॉर्चून रिफाइंड ही इनको उभारने में ज़्यादा सक्षम होता जा रहा है। जहां सरकार ने खाद्य तेलों में आयात शुल्क कम किया है और उसकी वजह से कंपनी ने भी अपने सरसों के 1 लीटर और रिफाइंड के 1 लीटर पैक में 10 रुपए की कटौती कर दी है, और जिसकी वजह से शेयर आपको आज सोमवार के दिन 5% गिरता हुआ नजर आया है। जब कंपनी की तरफ से ये कहा गया है कि कंपनी अच्छी सामग्री, गुणवत्ता वाली कम रेट पर दे रही है तो इससे उसकी डिमांड ज़्यादा बढ़ेगी। बहुत सही है। जब कोई चीज़ अच्छी वाली डिस्काउंट रेट पर मिलती है तो उसकी ज़्यादा बिक्री होने की आशंका बढ़ जाती है। तो ये गुड न्यूज़ है, लेकिन इसका इफेक्ट बैड न्यूज़ की तरह आज आपको देखने को मिला, जहां इन्होंने कंपनी ने कोहिनूर जो राइस है उसको भी अपने साथ मिलाने के लिए काम किया है। तो इनका जो भी काम है ना सर, फैलता जाएगा, इस पे आपको ध्यान रखना है। तो जो भी ये गिरावट हो रही है, मेरा मानना है 1-2 दिन और चल सकती है, लेकिन ये शेयर आपको रिकॉर्ड तोड़ता हुआ आगे जाता हुआ दिखाई देगा। और वैसे तो अडानी जी के सारे शेयर ही रिकॉर्ड तोड़ रहे हैं। तो आज की गिरावट सिर्फ इसलिए है कि 10 रुपए की कमी 1 किलो के पैकेट में इन्होंने कर दी है और उसकी वजह से इनका शेयर आज 5% गिर गया है। वैसे कोई भी कोई बड़ी न्यूज़ नहीं है जिसकी वजह से हमें लगे कि भाई ये तो आगे जाकर और भी गिर सकता है। देखो सर, थोड़ा बहुत तो गिरेगा, प्रॉफिट बुकिंग तो आएगी, हम ही नहीं प्रॉफिट ले रहे हैं लेकिन सब प्रॉफिट लेते हैं, आपको ये भी समझना चाहिए। तो बात करते हैं dish tv की। साफ सीधी बात आपको एक चीज़ बता दूं कि dish tv में सबसे बड़ा शेयर धारक कौन है, स्टेक लेने वाला कौन है? Yes bank. और जब तक के yes bank की dish tv सुनेगा नहीं या कोई भी सोल्यूशन निकल कर नहीं बाहर आएगा, तब तक के आपको dish tv का शेयर नीचे की तरफ गिरता हुआ मिलेगा। बीते महीनों में जहां dish tv को कोई कह रहा है एयरटेल ले रहा है, कोई न्यूज़ निकल कर आई है टाटा भी ले सकता है, तो उसकी वजह से भी आपको इसके शेयर ऊपर चढ़ते हुए दिखाई दिए हैं। लेकिन जहां दिग्गज कंपनी जियो, एयरटेल और टाटा अपने काम को ज़्यादा विस्तार दे रही है, डिजिटल क्षेत्र में उतर रही है और अच्छी अच्छी सेवाएं कॉल के माध्यम से अपने ग्राहकों को दे रही हैं, तो वहां पर विफलता का मुंह कैसे देखना पड़ रहा है dish tv को। बड़े प्लेयरों के साथ छोटा प्लेयर कभी भी जीत नहीं सकता, ये बात ध्यान रखना। वो जीतेगा तब जब वो अपने कर्ज से मुक्त होगा, वो अपने अच्छे सुधार लाएगा और अपने शेयरधारकों की बात सुनकर अच्छे काम वो करेगा। तो अभी हाल ही में 1 से 2 दिन पहले ही dish tv ने इनकी एक EGM meeting है, उसमें भाग लेने के लिए यस बैंक को रोकने के लिए, यानी कि वो वोटिंग ना करे। और वोटिंग किस लिए ना करे? क्योंकि डीवी सर जवाहर गोयल को फिर से अपॉइंट करना चाह रहा है, इसके लिए इनकी एक EGM meeting है, उसमें सब कुछ निर्धारित हो जाएगा। उस चीज़ को बढ़ाने के लिए और यस बैंक को रोकने के लिए उन्होंने बॉम्बे हाई कोर्ट में एक अर्जी लगा रखी थी, जिसमें उन्हें विफलता का भी सामना करने को मिला।
अब yes bank sir सितंबर से ही dish tv में अड़ंगी मार रखा है कि भाई अपने बोर्ड में चेंज करो, और जिस तरह से yes bank कह रहा है कुछ बातें उनकी भी सुननी चाहिए। ये काफ़ी दिनों से मसला चलता हुआ जा रहा है। तो आपको ये चीज़ देखनी है कि जब तक yes bank dish TV पर अपना ज़्यादा स्टेक के साथ है, dish tv का अभी हालों में कुछ भी नहीं होने वाला है, चाहिए किसी तरीके का भी इसके अंदर फेरबदल अपनी मीटिंग के अनुसार करते रहें। तो गुमराह बिल्कुल भी नहीं होना। 10 रुपये 70 पैसे का शेयर आ चुका है बड़े उछाल के साथ। आपको इसके अंदर जो उम्मीद ज़्यादा थी वो उम्मीद आपको तोड़नी इसलिए पड़ेगी क्योंकि प्लेयर बड़े बड़े जो हैं इस तरह का जो काम कर रहे हैं वो अच्छी सुविधा के साथ उतर रहे हैं। सर जियो मान लो आप, एयरटेल और टाटा प्ले यानी कि टाटा स्काई। तो सारी की सारी संभावना आपको ये देखनी चाहिए कि dish tv का फ़िलहाल हाल ही में ऐसा कुछ भी नहीं होने वाला जिस वजह से इसके अंदर हमें निवेश किया जाए। तो अपने पैसों को अच्छे शेयरों में लगाना शुरू करो और उन शेयरों से दूर रहो जिसमें कोर्ट के सिलसिले या बड़े स्टेक के वजह से कुछ आगे जाके कठिनाइयों का सामना कंपनी को करना पड़ता है, उस तरह के शेयर से हमें दूर रहना पड़ेगा। तो सर adani wilmar में अच्छे संकेत मिलने को तैयार फिर से हो रहे हैं और dish tv में बुरे संकेत तो आपको देखने को मिल ही रहे हैं। तो सर चींटी को आटा दीजिए, गाय को रोटी दीजिए, अपने बच्चों को ज़्यादा से ज़्यादा प्यार कीजिए क्योंकि बच्चे ही आपकी मासूमियत से किस्मत पलटेंगे। तो फिर मिलेंगे आपसे नए वीडियो के साथ, जब तक के लिए नमस्कार।